ये एक Tool Website है और यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका जो डेली यूजर्स है वो थ्री लाख डेली यूजर्स जो है यहाँ पे आते हैं और यहाँ इसकी जो डेली अर्निंग है वो मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं डेली एस्टिमेटेड यूनिक विजिटर्स यहाँ पे देखिए three lakh two thousand three eighty eight और डे जो रेवेन्यू फ्रॉम एड्स है वो थ्री फोर्टी सिक्स डॉलर है, ठीक है। और मंथली आप देख सकते हैं टेन थाउजेंड डॉलर्स इस वेबसाइट की। हेलो फ्रेंड्स, इस video में मैं आपको बताऊंगा कि आप जो है बिना कंटेंट लिखे कौन-कौन से ऐसे Websites हैं जिसको बना करके आप जो है वो लाखों में अर्निंग कर सकते हैं और AdSense का अप्रूवल भी आपको आसानी से मिल जाएगा और उसे गूगल में आप किस तरह से रैंक कर सकते हैं वो भी मैं आपको इस video में बताऊंगा। तो चलिए video को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला वेबसाइट मैं यहाँ पे आपको दिखाता हूँ easy Hindi typing dot com. ये एक Typing Website है जिसमें कि आप किसी भी लैंग्वेज में आप टाइप कर सकते हो और आराम से आप उसको अपने वेबसाइट पे यूज़ कर सकते हो। तो ये एक बेसिकली Tool Website है जिसमें कि आप जो है टूल बना सकते हो, बना करके अर्निंग कर सकते हो। यहाँ पे आप देख सकते हैं गूगल AdSense का जो है वो एड्स रन हो रहा है और यहाँ पे ये एक बिल्कुल ही Tool Website है। तो आप देख सकते हैं इस पे कोई कंटेंट आपको नहीं मिलेगा, ठीक है, कंटेंट बिल्कुल भी आपको नहीं मिलेगा, कहीं भी ब्लॉग का लिखा हुआ कुछ नहीं है। और ये जो वेबसाइट है इसमें आप देख सकते हैं यहाँ पे सारा टाइपिंग के वेबसाइट और भी इसके जो Typing Website है उसका लिंक यहाँ पे आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो सब कुछ यहाँ से टाइप कर सकते हो। और इवन यहाँ पे आप देख सकते हैं कि बेबी नेम्स जो है वो भी यहाँ पे आप इस Tool Website के थ्रू फाइंड कर सकते हैं जो कि यहाँ पे दिया हुआ है। तो बेसिकली ये कहने का मतलब ये है कि आप इस तरह के Tool Website बना करके बिना कंटेंट लिखे आप लाखों में अर्निंग कर सकते हैं, ठीक है। और इस वेबसाइट पे अगर इस वेबसाइट की अर्निंग मैं आपको लास्ट में दिखाऊंगा, ठीक है। अभी मैं आपको इसका ट्रैफिक दिखा देता हूँ। तो यहाँ अगर सिमिलर वेब पे इसका ट्रैफिक चेक करते हैं तो आप देख सकते हैं कि इसका जो ट्रैफिक है वो मंथली विजिट्स हैं वो 2.90 मिलियन है, ठीक है। और यहाँ पे आप और आप देख सकते हैं कि इस पे जो ट्रैफिक है वो इंडिया, यूएस और बाकी सब जगहों से भी आ रहे हैं। तो आप देख सकते हो कि इस पे ट्रैफिक कितना है और सबसे ज़्यादा जो ट्रैफिक है वो सर्च से आ रहा है और डायरेक्ट आ रहा है, ठीक है। आप देख सकते हो कि इस टूल वेबसाइट पे ट्रैफिक कितना ज़्यादा है, ठीक है। ये पहला वेबसाइट हो गया। दूसरा वेबसाइट है डाउनलोड YouTube थंबनेल, ठीक है। YouTube Thumbnail Downloader जो है वो आप सर्च करेंगे बहुत सारे वेबसाइट मिल जाएंगे। उसमें से मैं एक वेबसाइट का एग्जांपल आपको दिखा रहा हूँ कि इसमें कोई भी पोस्ट आपको नहीं दिखेगा और यहाँ पे आप देखेंगे गूगल का एड्स यहाँ पे दिख रहा है, ठीक है। और यहाँ पे आप देखो कोई भी पोस्ट आपको दिख ही नहीं रहा है, ठीक है। तो आप देख सकते हैं। और इस पर अगर मैं आपको ट्रैफिक अगर इस पर भी दिखाऊँ, ये वेबसाइट जो है वो रैंक कर रही है गूगल के फर्स्ट पेज पे पहले ही नंबर पे, उसी को मैंने ओपन किया हुआ है। अगर मैं इसका ट्रैफिक आपको सिमिलर वेब पे दिखाऊं तो ये आप देख सकते हैं कि इसका ट्रैफिक जो है वो 495.70 के पर मंथ है, ठीक है। आप इसकी भी ट्रैफिक आप देख सकते हो और ये ट्रैफिक जो है ज़्यादातर सर्च से आ रहा है और डायरेक्ट आ रहा है, ठीक है। और इसमें पोस्ट के नाम पे कुछ भी नहीं है, तो सिर्फ आप देख सकते हो सिंपल क्या है, सिर्फ यहाँ पे यूआरएल डालना है, ठीक है, और कुछ भी आपको यहाँ पे नहीं दिखेगा, ठीक है। तीसरा जो वेबसाइट है वो, वो है bank IFSC code finder. तो बैंक IFSC code आपको पता होगा, बहुत सारे लोगों को IFSC code या Swift Code ये पता नहीं होता है। तो उसके लिए भी आप जो है टूल बना सकते हो, Tool Website बना करके आप अप्रूवल ले सकते हो। और यहाँ पे भी किसी भी कंटेंट की कोई ज़रूरत नहीं होती। आप देख सकते हैं यहाँ पे कोई कंटेंट आपको नहीं मिलेगा, ठीक है। सिर्फ और सिर्फ जो है एड्स आपको दिख रहे हैं और यहाँ पे सारे बैंक्स के जो कोड हैं वो यहाँ पे बस लिस्टेड हैं और इवन कोड फाइंडर भी है, जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं। और इसका अगर ट्रैफिक का बात करें तो सिमिलर वेब पे मैंने इसका ट्रैफिक चेक किया तो यहाँ पे भी आप देख सकते हैं 1.90 मिलियन मंथली विजिट्स हैं इस वेबसाइट के, ठीक है। तो ये आप देख सकते हैं कि ये कितना ज़्यादा ट्रैफिक लेकर के आ रहा है मंथली। उसी तरह से एक और इसी का है bank I F S C code dot com करके है, इसका भी अगर आप ट्रैफिक देखेंगे तो उसी तरह से आपको दिखेगा। तो अगर इसका भी ट्रैफिक हम आपको दिखाएं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं 1.70 मिलियन इस पर मंथली विजिट्स हैं और ये सारे जो हैं वो सर्च से आ रहे हैं, ठीक है। ये सारा जो है सर्च से 94% इसके ट्रैफिक आ रहा है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं सिर्फ और सिर्फ आपको गूगल का ऐड दिखेगा। ये देखिए यहाँ पे भी ये है, यहाँ पे ये नीचे यहाँ पे आपको और भी ऐड दिखेंगे और ट्रैफिक के नाम पे यहाँ पे और यहाँ पे कंटेंट के नाम पे कुछ भी नहीं है, सिर्फ एक सिंगल पेज आपको सामने भरा हुआ दिखेगा, ठीक है। और IFSC codes बस यहाँ पे फाइंड करने का है। और इसके और भी जैसे IFSC code list भी ये प्रोवाइड करता है, MCIR code भी, Swift code भी, BSR code भी, जितने भी बैंक से रिलेटेड कोड्स हैं वो यहाँ पे ये देता है, ठीक है। तो इस तरह का वेबसाइट भी आप बना करके मिलियंस में ट्रैफिक ला सकते हो और इनकी अर्निंग तो मैं आपको आगे चल के दिखाऊंगा, ठीक है। तो और यहाँ पे एक और वेबसाइट है जैसे एरिया कोड, बहुत सारे लोगों को फ़ोन या एरिया कोड ये सब नहीं पता होता है तो वो भी लोग फाइंड करते हैं। तो यहाँ पे ये एरिया कोड वाला वेबसाइट है, इसमें भी आप देख सकते हो सिर्फ कोड्स अवेलेबल है, कोई भी आपको कंटेंट बहुत ज़्यादा नहीं है, सिर्फ फर्स्ट पेज मैनेज किया गया है। और यहाँ पे अगर आपको मैं इसका ट्रैफिक दिखाऊं तो आप देख सकते हैं ट्रैफिक इसका। तो अगर इस वेबसाइट का भी मैं ट्रैफिक यहाँ पे आपको सिमिलर वेब पे चेक कराऊँ तो यहाँ पे देखिए ये भी जो है 1.50 मिलियन यहाँ पे ट्रैफिक है, ठीक है। तो ये चीज़ आप देख सकते हैं। अगला जो वेबसाइट है वो है Image कलर पिकर। इसमें आप देखो ये बहुत ही सिंपल वेबसाइट है, इसमें कोई कंटेंट नहीं है, सिर्फ आपको एड्स दिख रहे हैं। यहाँ पे देखिए ये भी ऐड है, ऊपर ये देखिए ये भी ऐड है, ये भी ऐड है, ठीक है। और ऊपर सबसे ऊपर यहाँ पे भी ऐड है। तो देख सकते हैं कि कितना सारा ऐड यहाँ पे दिख रहा है, वो भी गूगल AdSense का। और यहाँ पे है क्या, सिर्फ आपको Image अपलोड करके उसका कलर, हेक्सा कलर जो होता है, आरजीबी कलर जो होता है वो फाइंड करना होता है, ठीक है। इसमें जो भी आप Image अपलोड करोगे, यहाँ पे ये ड्रैग करोगे और वो कलर यहाँ पे दिखाते जाएगा, आप देख सकते हो साइड में, ठीक है। तो इस तरह के टूल्स आप बना सकते हो। और इस पे अगर आप ट्रैफिक की बात करो तो यहाँ पे आपको मैं ट्रैफिक इसका दिखा देता हूँ। तो इसका ट्रैफिक अगर मैं आपको चेक कराऊँ तो ये देखिए इसका भी ट्रैफिक जो है वो 1.70 मिलियन है, ठीक है। और इसके सारे ट्रैफिक जो हैं वो डायरेक्ट और सर्च से आ रहे हैं। तो आप देख सकते हो कि कितना ज़्यादा ये वेबसाइट जो है बिल्कुल बिना बिना कंटेंट के जो है इतना ज़्यादा ट्रैफिक लेकर के आ रहा है। सिर्फ आपको एक Image अपलोड करके और एक टूल बना करके, सिर्फ एक Image अपलोड कर, करने का ऑप्शन देता है और उसमें कलर फाइंड करने का ऑप्शन देता है, सिर्फ यही एक टूल है और उस पर इतना ज़्यादा ट्रैफिक आ रहा है। उसके बाद अगला जो है टाइनी पीएनजी, इसको आपने यूज़ किया होगा, बहुत ही फेमस वेबसाइट है। और इस वेबसाइट के बारे में तो मैं आपको क्या बताऊं, आप अगर आपने यूज़ किया होगा तो आपको पता ही होगा कि ये वेबसाइट जो है लगभग हर एक ब्लॉगर यूज़ करता है अपने Image फाइल को कंप्रेस करने के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इसमें भी सारा मैनेज किया गया है, चूँकि ये काफ़ी काफ़ी हाई क्वालिटी वेबसाइट है और इसमें देखिए सारा चीज़ मैनेज करके, लेकिन कंटेंट की अगर बात करें तो इसमें भी कंटेंट के नाम पे कुछ भी नहीं है, ठीक है। और यहाँ पे अगर इस पे ट्रैफिक की बात करें तो ट्रैफिक इसका बहुत ही ज़्यादा है। तो यहाँ पे आप इसका ट्रैफिक मैं आपको यहाँ पे चेक कराऊँ तो ये देखिए 3.90 मिलियन ट्रैफिक है इसका। आप देख सकते हैं सबसे ज़्यादा ट्रैफिक अभी तक के वेबसाइट में इस Tool Website का सबसे ज़्यादा ट्रैफिक है। तो ये Tool Website भी आप कहीं ना कहीं बना करके काफ़ी ज़्यादा ट्रैफिक ला सकते हैं और अर्न कर सकते हैं बिना कंटेंट लिखे, ठीक है। अब ये सारे Websites तो हो गए, इन सभी Websites के मैं अगर आपको अर्निंग चेक कराऊँ तो आप, आप जो है वो बिलीव नहीं करेंगे, ठीक है। सबसे पहला वेबसाइट जो है वो easy Hindi typing dot com, ठीक है। तो इसका अगर मैं आपको अर्निंग चेक कराता हूँ यहाँ पे, तो यहाँ पे एक वेबसाइट है site worth traffic dot com. ये जो है सारे Websites जो भी हैं उनकी जो भी ट्रैफिक है और उनका जो इनकम है वो दोनों बताता है, एस्टिमेटेड इनकम, ठीक है। तो आपको सिर्फ करना कि ये भी एक Tool Website है, आप देखिए कि ये भी एक Tool Website है, ठीक है, और ये भी इस जो है वो सारा चीज़ काम करता है। तो आप इस वेबसाइट को भी आप बना सकते हो। तो यहाँ पे आपको सिंपली यहाँ पे आना है और उस वेबसाइट का आपको जो है लिंक यहाँ पे डालना है और सबमिट कर देना। तो ये क्या करेगा, आपको यहाँ पे उसका सारा रिपोर्ट दे देगा, ठीक है। तो यहाँ पे आप देखिए सारा रिपोर्ट जो यहाँ पे दिया हुआ है, डेली एस्टिमेशन आप यहाँ पे देखिए यूनिक विजिटर जो है वो three lakh two thousand three eighty eight है। रेवेन्यू फ्रॉम एड्स जो है वो डेली का है थ्री फोर्टी सिक्स डॉलर, ठीक है। और यूनिक पेज व्यू three lakh forty five thousand है, ठीक है। और मंथली का आप देखें तो टेन थाउजेंड मंथली अर्निंग इस वेबसाइट की होती है। और यहाँ पे यूनिक विजिटर्स जो हैं, और यहाँ पे यूनिक विजिटर्स भी आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा है, ठीक है। तो आप इस वेबसाइट की मैंने आपको अर्निंग दिखाई। उसके बाद अगला वेबसाइट जो सबसे लास्ट वाला मैंने आपको दिखाया था टाइनी पीएनजी, इसका अगर मैं आपको अर्निंग दिखाऊँ तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, तो यहाँ पे टाइनी पीएनजी जो मैंने आपको बताया वेबसाइट, इसकी अर्निंग अगर मैं आपको दिखाऊं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं डेली एस्टिमेशन इसका आप देख सकते हैं टू थर्टी फाइव डॉलर है, two lakh thirty two thousand unique visitors यहाँ पे आते हैं और मंथली जो एस्टिमेशन है वो सेवन थाउजेंड डॉलर का है, ठीक है, seven thousand sixty three U S D dollar यहाँ पे एड से मंथली अर्निंग इसकी होती है, ठीक है। तो ये देख सकते हैं। उसके बाद अगर मैं इस थंबनेल वाला, अगर मैं आपको YouTube thumbnail grabber ये जो है इसकी अर्निंग मैं अगर आपको यहाँ पे चेक कराता हूँ तो ये आप देखिए कि इसका कितना है। तो ये देखिए जो मैंने YouTube thumbnail वाला जो मैंने वेबसाइट आपको दिखाया, इसकी जो रेवेन्यू है वो 88 डॉलर डेली का है और मंथली जो है ये 2642 डॉलर जो है वो मंथली बनाता है, ठीक है। उसी तरह से बैंक वाला अगर मैं आपको दिखाऊं तो ये बैंक IFSC code का, तो यहाँ पे बैंक IFSC code का जो मैं यहाँ पे आपको एस्टिमेटेड अर्निंग मैं आपको दिखाऊं तो ये देखिए 66 डॉलर आपका डेली का है, ठीक है। और यहाँ पे आप देखोगे तो 1990 यूएसडी डॉलर जो है वो मंथली एड से सिर्फ आता है, ठीक है। तो ये आप देख सकते हैं। उसके बाद और अगर अगला मैं आपको ये Image कलर पिकर में आपको दिखाऊं, इसका आपको अर्निंग में दिखा देता हूं। इसकी अर्निंग भी कहीं ना कहीं जो है वो हंड्रेड डॉलर डेली, मतलब नाइन्टी फाइव डॉलर जो है वो डेली का है और two thousand eight hundred sixty dollar जो है वो मंथली का है। मतलब जितनी भी Websites में Tool Websites की बात कर रहा हूँ वो कम से कम जो है वो फिफ्टी डॉलर या नाइन्टी डॉलर या हंड्रेड डॉलर डेली और मैक्सिमम और मंथली जो है वो two thousand, one thousand dollar से two thousand dollar, three thousand dollar के आसपास आराम से अर्न कर लेती हैं ये सारे Websites, ठीक है। तो ई, तो इन सारे Websites के बारे में आपको पता चल गया कि किस, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं किस तरह का Tool Website आप बना सकते हो, ये मैंने आपको बता दिया। अब मेन है कि इस वेबसाइट को आप बनाओगे लेकिन पहले से ऑलरेडी इतने सारे Websites हैं तो आप रैंक कैसे करोगे। तो रैंक करने का सीधा सीधा है कि आप Tool Website पहले बना लो। Tool Website बनाने के बाद आप क्या करोगे कि उस पर गूगल एड्स आपको लगाना पड़ेगा। जितनी भी Websites हैं वो बिना गूगल एड्स के रैंक नहीं होंगी, होती हैं, ठीक है। स्टार्टिंग में आपको इसको रैंक कराने के लिए गूगल एड्स का यूज़ करना पड़ता है या फिर फेसबुक एड्स, जो भी आप यूज़, जहाँ भी आपके विजिटर्स हैं वहाँ पे आपको सर्च करना होगा, टारगेट करना होगा उनको, और वह आपको इसको सबसे पहले एड्स के थ्रू रैंक कराना होगा। जब आप रैंक करा लोगे तो आपको जब आप ऐड लगा लोगे गूगल का और रन कर जाएगा ऐड, आप दो तीन ऐड लगा लोगे तो आपका जो है बैकलिंक ऑटोमेटिक जो है वो बनने लगेगा। बाकी जो, जो भी Websites हैं, दूसरे Websites जो कि आपके बारे में रिव्यू लिखेंगे, ठीक है, वो आपको बैकलिंक प्रोवाइड करना स्टार्ट कर देंगे। इवन आप जो ऐड लगाओगे तो ऑटोमेटिकली आपको बैकलिंक मिलना स्टार्ट हो जाएगा, आपकी अथॉरिटी बढ़ जाएगी और आपका वेबसाइट धीरे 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 वो जो है वो रैंक होते होते वो फर्स्ट पेज पे आ जाएगा। जब फिर आप जो है जब फर्स्ट पेज पे आ जाएगा आपको जो है ट्रैफिक भी आना शुरू हो जाएगा, तो आप गूगल में अप्लाई करोगे, गूगल देखेगा कि ये Tool Website है, वो आपको अप्रूवल दे देगा, ठीक है। फिर आप जो है आराम से उस वेबसाइट पे, अब आपको कुछ नहीं करना है, डेली बस आप उसको अपडेट करते जाओ, जो भी आपको कुछ नया यूनिक फीचर्स आप ऐड करो अगर करना है तो, अदरवाइज आप बना करके छोड़ दोगे तो भी आपकी अर्निंग जो है होती रहेगी। बस आपको करना क्या है कि मंथ में एक बार या दो मंथ तीन मंथ में एक बार आपको गूगल एड्स लगा देना है, ठीक है। बिना गूगल एड्स के कोई भी Tool Website जो है वो ट्रैफिक नहीं ला सकती है स्टार्टिंग में, ठीक है, और ना ही रैंक हो सकती है। आपको बैकलिंक के लिए और ट्रैफिक लाने के लिए आपको एड्स का सहारा लेना ही पड़ेगा। तो ये इसका सबसे जो मेन पॉइंट है वो यही है, ठीक है, क्योंकि बहुत सारे लोग टूल बता देते हैं कि Tool Website बना लो और ऐसे कर लो और आपको इतना अर्निंग होने लगेगा, लेकिन एक्चुअली में ये सच्चाई नहीं है, ठीक है। Tool Website बनाने के बाद आपको गूगल एड्स का यूज़ करना ही पड़ता है, आपको इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा, तभी जा करके आपका Tool Website सक्सेसफुल होगा, उसके अलावा और कोई रास्ता इसका नहीं है। तो फ्रेंड्स आई होप कि ये video आपको समझ में आ गई होगी और इसमें मैं जो बताना चाह रहा था वो आप समझ भी गए होंगे। तो फ्रेंड्स आई होप कि ये video आपको समझ में आ गई होगी। बाकी कोई भी प्रॉब्लम होती है तो टेलीग्राम ग्रुप का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया, वहाँ पर मुझे कॉन्टैक्ट कर सकते हो। बाकी मिलते हैं अपने नेक्स्ट video में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।